Question number 17, find the least number of 4 digits which is a perfect square. Also find the square root of the number so obtained. ये कह रहा है कि हमें लीस्ट नंबर बताइए 4 डिजिट का जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो आप सबसे पहले क्या करें, आप लिखें कि लीस्ट नंबर ऑफ 4 डिजिट। तो आप जानते हैं 4 डिजिट का सबसे छोटा नंबर क्या होता है, 1000। अब ये कह रहा है कि हमें 4 डिजिट का छोटा नंबर बताइए जो परफेक्ट स्क्वायर है। अगर मैं 1000 से नीचे जाऊंगा तो 3 डिजिट का नंबर रह जाएगा। देखो एक पीछे चलेंगे तो 999, तो 3 डिजिट का नंबर है, लेकिन हमें तो 4 डिजिट का बताना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन वही है कि क्या इसमें ऐड करें कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, ऐड वाला है, ठीक है। तो आप कुछ मत करो, आप इसको डिवीजन मेथड से इसका स्क्वायर रूट निकालो। तो हमने सबसे पहले लिखा ये पेयर बनाया, यहाँ 9 आएगा, किसका स्क्वायर है, 3 का, वो यहाँ भी लिखा और यहाँ भी लिखा, 3 जगह हमने लिखा इसको। 3 और 3 ऐड करके 6 आता है, माइनस किया तो 10 में से 9 गया तो कितना बचा 1, और ये दो 0 यहाँ आ जाएंगे। अब इसके बाद जो डिजिट यहाँ आएगी वही यहाँ आएगी और वही यहाँ आएगी। अगर मैं 61 के पीछे लिखता हूँ, 6 के पीछे 1 लिखता हूँ तो 1 लिखना पड़ेगा, यानी कि 61 वन ज़ा 61। और अगर मैं 2 कर देता हूँ तो 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ता, तो 2 टू ज़ा 4 और 2 सिक्स ज़ा 12, तो 124। क्योंकि ये क्वेश्चन किसका है कि इसमें क्या ऐड किया जाए कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, तभी तो 4 डिजिट का नंबर मिलेगा। तो हम इसलिए क्या करेंगे, वैसे तो यहाँ 61 लिखना चाहिए था, लेकिन मैं 61 ना लिख के 62 लिखूंगा। क्यों लिखूंगा देखो समझो, यहाँ भी 2 लिखा, यहाँ भी 2, यहाँ भी 2, और यहाँ पर लिखा 124, माइनस किया तो 24 बचा, वो भी माइनस का। इसका मतलब ये है कि माइनस का 24 का मतलब ये है कि यही इसमें ऐड किया जाए, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर, तो वैसे तो 4 डिजिट का नंबर था 1000, और इसमें अगर 24 और ऐड कर दिया तो ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन जाएगा। One zero two four add करके ये आया और ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ठीक है। और अगर आप ये पूछें कि ये किसका है तो square root ये निकालेंगे वन ज़ीरो टू फोर का, तो आंसर क्या आएगा पता है? आंसर आएगा ये थर्टी टू। तो ये थर्टी टू हमारा आंसर है। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।